हालो दोस्तों नोस्का दोस्तों दोस्तु फाइन आडियो में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत सौगत दोस्तों आज की वीडियOH में हम आपको आडियो इंटरफेस के बारेम बताएंगे जो कि एक ब्रांडेट कंपनी का होगा ये है हमारा पीस जो कि आप देख सकते हैं यह है ब्रांडिंग अहुजा की देख सकते हैं जैसे के आडियो इंटरफेस AI202 यह मॉडल नंबर है और यह बहुत ही बढ़िया है और एक ब्रांड है और यह सबसे ज्यादा यूज होता है और आपको अन्बॉक्सिंग करके दिखाते हैं यह बड़ी है पाइकिंग सॉलेट पाइकिंग है और दोस्तों यह जादे हमारा पीस है आप देख सकते हैं और इसके साथ इसमें एक एसेसरी है जो कि आप जैसे लेप्टाप या कंप्यूटर से इसको लगाने के लिए एलीड है और आप देख इसमें दोस्तों इसमें एक लग मिलती है जो कि इसके पूरी तरीके से इसके बारे में बताया गया है कैसे आप यूज को यूज कर सकते हैं और इसमें जितने फीचर है इसमें दिया गया है और इसके जो रिकोर्डिंग के लिए ज्यादा यूज होता है जैसे आप होम स्टूडियो यूज करते हैं तो है उस इक साथ आपका यह गिटार है और इधर आप एक्टिब मोनीटर लगा के और दोस्तों हेड़फोन का भी दिया गया है जिससे आप चला सकते हैं एक तो यह हो गया आपका होम स्टूडियो और एक प्रोफेशनल स्टूडियो में भी इसका यूज है जैसे इधर आपका लेपटाउप से आजाएगा इंपूट और इधर एक्टिब क्रोफो एक्टिब इसमें स्पीकर है और यह आपका पी ए लाइन का जैसे मिक्सर है और यहां पर आपका यह गिटार के लिए है और यह कैसियो पायड वगयरा के लिए तो यह कुल मिला के ज्यादर तक यह पू इसपेसल यह एक्सलार है और यह दोनों तरहके से यूज होता है एक तो आपका एक्सलार यूज होगा ऐसी में आपको टी आरे स्पिन भी आप इसको यूज कर सकते है और इसमें इसी तरीके से इसका कनेक्शन भी है यह आप माइक में भी और लाइन में भी यूज कर सकते ह यह first channel है और इसका यह second है या आप यह left है या यह right है आप दूसरा mic या दूसरी line यूज़ कर सकते हैं इसीग साथ आपका यह mic control है दोस्तों यह first का है और यहाँ पर आपको एक green की LED होगी जो की signal की है उपर इसका clip का है और यहाँ पर दोस्तों जैसे के एक line में यूज़ कर सक सकते हैं और यह instrument में है उसका दोस्तों यह pad में जो होता गेन ज्यादा यूज़ होता है इसलिए इसका switch है तो आपका गेन बढ़ जाएगा उसका screen line में भी आपका इसी तरीकिस दिया गया है और यहाँ पर दोस्तों यह output section है और यहाँ पर आप direct monitor यूज़ कर सकते हैं और volume है और इसमें यहाँ पर power की indicator है और दोस्तों इसमें एक खासियत है कि आपको phantom अलग से नहीं लगाना जैसे कुछ podium microphone या आप कुछ system है जिसमें को आपको तालिस वोल्ट की supply चाहिए होता है उसके लिए इसमें supply दिया गया है और पीछे इसका switch भी है उस इक साथ दोस्तों यह आपका headphone का है कि आप क्या चल रहा है उसको सुनने के लिए यह उसी का volume है यहाथ ही solid है और आप इसको देख सकते हैं और इसका आपका यह था front panel और यह back panel है दोस्तों यहाँ पर एक USB लग जाएगा यह lead जो कि आपका laptop से connect हो जाएगा और यह देख सकते हैं यह इसका अहुजय का hologram है जिससे आप original की पहचान कर सकते हैं और दोस्तों यहाँ पर है और यह made in Indian है और यह यहाँ पर देख सकते हैं 48 volt अगर आपको on चाहते हैं तो आप कर दीजिए नहीं तो आप कर सकते हैं यह दोनों है active monitor या आपका जो भी mixer को आउट जाएगा इससे आपका connect होके पूरा system चलेगा अब दोस्तों हम आपको चेक कराते हैं दोस्तों यह हमारे सामने पूरा setup लग गया है जैसे कि आप एक कोई recording set होता है उस हिसाब से आप इसको चला सकते हैं सबसे पहले आप यहां हमारा एक छोता amplifier है और यह तो हमारे पास amplifier आप cube भी लगा के इस टाइप का monitor में जो की use कर सकते हैं एक हमने mixer है थोड़ा gain भढ़ाने के लिए यह हमारा laptop है और यह दोस्तों interface जो है आपका इसी से इसी की supply से ही on होगा और operate भी होगा और हमारा चल रहा है आप देख सकते हैं और यह माइक भी हमने लगाया है यहां पर आप देख सकते हैं signal भी दिखा रहा है और इसमें दो microphone आप यूज कर सकते हैं और इसी ताइप की कई तरीके काते हैं जैसे जिसकी demand होती है और दोस्तों इसको बता दें आप इसको एक और टेक्निकल यूज कर सकते हैं जैसे DJ अगरा हमें हैं आप लोग laptop से चलाते हैं आप बड़े program करते हैं तो उसमें क्या होता कुछ leakage current जाता है जैसे बड़े आमा वगेरा mixer में तो उसमें क्या होता आइसी खराब हो जाती हो चैनल डेड़ हो जाता है तो अगर आप interface लगाते हैं तो एक तो signal की quality आपका maintain रहेगा और आपका जैसे mixer जो खराब होता वो problem नहीं आएगी तो हम आपको चलाग दिखाते है हमारा laptop के लिए तो यह इस तरीके से दोस्तों यह हमारा पूरा setup है और आप इसको बढ़िया यूज कर सकते हैं और आप चाहे DJ में यूज कर सकते हैं आप home studio में यूज कर सकते हैं या जिससे आप laptop के थूरू आगर audio किसी चीज में आपको लेना है तो इससे लगाएंगे त उसकी जो signal की quality होगी, अच्छी होगी, strong होगी और clear होगी आप वह ऐसे इसमें दोनों function है आप अगर वह ऐसे चलाते हैं तो काफी breaks ही आवाज आती है लेकिन जब इसके थूरू चलाते है फिल्टर के तो बहुत बढ़िया आती है तो दोस्तों बस हम अपनी वीडियो के ब् कि आती है